नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विजय कुमार, आप देख रहे हैं Comics Pitara चैनल को। तो चलिए दोस्तों, हम लोग कॉमिक्स पढ़ रहे थे hawaldar bahadur और chin chin potli। इसका पहला और दूसरा पार्ट मैंने अपने चैनल पर अपलोड कर दिया है। पहले और दूसरे पार्ट में मैंने इस कॉमिक्स को 42 पेज तक कवर कर लिया था। अब इस पार्ट में इसके आगे कहानी को शुरू करते हैं। कुछ देर बाद पनडुब्बी अड्डे के भीतर स्थित डॉक पर उभरी। हवलदार को खींचकर बाहर निकाला निकाला गया। आजा बे, अए तमीज से पेशा, वरना हवलदार की धमकी पर किसी ने कान नहीं धरा और धकियाते हुए बॉस के सामने ले आए। यही वो hawaldar bahadur है बॉस, इसे बताओ हमारा नाम chin chin potli है। पोटली? जबरदस्त ठहाका लगाया hawaldar bahadur ने। <laughs> पोटली, अबे तीन फुट्टे, तेरा नाम तो गुटका होना चाहिए था। <laughs> खामोश गुस्ताख, हम चाहें तो अभी तेरा तिया पाचा कर सकते हैं। मुझे तो हंसी आ रही है यार, आखिर तू है कौन? मैं वही हूँ जो तेल में विस्फोटक मिलाकर रूपनगर में धमाके कर रहा है। तुम्हारे शत्रु देश नापाक ने मुझे यहाँ भेजा है। ओह, तेरी ही तलाश में तो मुझे यहाँ भेजा गया है बच्चू। तुझे हवालात में सड़ा दूंगा साले। आए, ये बावला है क्या? आप कहें तो इसे काटकर समुद्र में फेंक दे बॉस। नहीं, मैं इसकी गर्दन काटकर अपने ड्राइंग रूम के दीवार पर लटकाऊंगा। गर्दन तो तेरी कटेगी बेटा। मैं यहाँ पूरी फौज के साथ आया हूँ। फौज? मगर तुम तो सिर्फ दो थे। हवलदार ने ब्लफ मारी। <laughs> दो नहीं, हम पूरे सौ हैं। हमारे सीट पर तोपे, गोला बारूद, हाथी, ऊंट, घोड़े सभी कुछ हैं। कुछ ही देर में मेरे साथी यहाँ पहुंचकर तेरी पोटली बांध देंगे बेटा। ई, मुझे गुस्सा आ रहा है। गुर्र। और जब जब चिनचिन और जब चिनचिन को गुस्सा आता है तो अपने सामने वाले के दांत उखाड़ लेता है। ओह, ये तो पागल है साला। तभी बॉस नंबर चार की बातें सुने बिना ही chin chin potli ने उसे धराशायी कर दिया। धड़ाम। आ! अपने काम में रुकावट डालने वाले के भी मैं दांत उखाड़ देता हूँ। मुंह खोल। ब-, ब-, बॉस। उसकी नाक बंद करके chin chin potli ने उसे मुंह खोलने पर विवश किया और दांत उखाड़ दिया। हाइसा। <laughs> मजा आ गया। हाय, मर गया। अब बोल, क्यों आया था? आ, उफ, ब-, ब-, बॉस। जल्दी बोल वरना सारे दांत उखाड़ डालूंगा। ब-, ब-, बॉस, मैं ये बताने आया था कि ऊपर बहुत सारी पुलिस घूम रही है, शायद उन्होंने हमारे अड्डे का पता लगा लिया है। अबे तो ये बात पहले क्यों नहीं बताई थी? तेरा एक और दांत निकालूंगा। गड़ब।
समुद्र की सतह पर सिक्योरिटी चीफ और इंस्पेक्टर खड़क सिंह के नेतृत्व में हवलदार की खोज जारी थी। इस पूरे क्षेत्र में डेरा डाल दो और वेल दिखाई दे तो मुझे तुरंत सूचित करो। नंबर चार के दांत उखाड़ने के बाद कंट्रोल पैनल पर बैठकर chin chin potli ने कुछ स्विच घुमाए। फिर, ओह, इतने सारे गार्ड्स। chin chin potli ने सिक्योरिटी चीफ के स्टीमर का टारगेट सेट किया और तारपीडो फायर करने के लिए स्विच पर उंगली रखी। कोई बात नहीं, तारपीडो मारकर उनकी किश्तियां फाड़ डालूंगा। अपने साथियों को बचाना होगा। तभी हवलदार ने लात चलाकर नंबर चार का धड़ एक कुल्हा सेक दिया। ठक उई। नंबर चार ने टेक ऑफ किया और कंट्रोल पैनल पर तशरीफ रख दी। धाड़ ओए, जिसके कारण पैनल में शॉर्ट सर्किट हो गया और जबरदस्त फुट फुट होने लगी। फुटाक फुट फुट। नंबर चार छत तक जाकर वापस लौट आया। धाड़ पुई। hawaldar bahadur ने खुश होकर ठहाका लगाया। <laughs> क्यों वे पोटली? chin chin potli ने अपने आदमियों को आदेश दिया। ओए, खड़े क्या हो, इस हवलदार की हवा निकाल दो। फुट फुटाक। नंबर थ्री ने उसे तुरंत मुक्का घुमाया, मगर हवलदार सावधान थे। ढिसुम उफ। <laughs> उधर शॉर्ट सर्किट के साथ ही तारपीडो फायर हुआ था। जुम। मगर निशाना बिगड़ जाने के कारण तारपीडो स्टीमर की दुम में जाकर लगा। भड़ाम। ओए, ये बड़ाम कैसे हो गई? सिक्योरिटी चीफ की लैंडिंग अगली बोट में हुई थी। धाड़ हाय, ये क्या बदतमीजी है। घुर्र। बदतमीजी के दुम में धागा। पहले बताओ बड़ाम किसने की है? तुम्हारे स्टीमर को तारपीडो से हिट किया गया है चीफ। तारपीडो? मैं भी तोप चला दूंगा। बावली बात मत करो चीफ। तारपीडो का मतलब है कि नीचे शत्रु का अड्डा है। तुम्हें पानी के नीचे जाकर चेक करना चाहिए। यू आर राइट, मैं अभी पनडुब्बी मंगाता हूँ। नीचे hawaldar bahadur दुश्मनों के संग छुआ छुई खेल रहे थे। <laughs> पकड़ो। नंबर टू ने उन्हें दबोचने के लिए छलांग लगाई। आई। <laughs> मगर उसके हाथ सिर्फ हवा ही लग पाई। धाड़। फिर chin chin potli ने उसे दबोच लिया। घुर्र। एक आदमी को नहीं पकड़ सकते, दांत उखाड़ दूंगा। ब-, ब-, बॉस। बॉस ने एक ना सुनी और दांत बाहर कर दिया। हई। इस बीच नंबर थ्री हवलदार को गिराने में सफल हो गया। उफ।
आ जाओ बॉस, इसकी दुम मेरा मतलब है दांत उखाड़ डालो, हवालात में सड़ा डालूंगा साले। इसे ले जाकर सेल में बंद कर दो, मैं बाद में इससे निपट लूँगा। चल बे। hawaldar bahadur को भेजने के बाद chin chin potli ने कंट्रोल पैनल के कुछ तार जोड़कर उसे सक्रिय बनाया। याहू, ठीक हो गया। लेकिन स्क्रीन पर पुलिस की पनडुब्बी देखकर उसकी हवा संट हो गई। उई, पुलिस पानी के अंदर तक पहुंच गई है। अब वे लोग अवश्य ही मेरा अड्डा ढूंढ निकालेंगे, इसलिए यहाँ से निकल भागना चाहिए और अड्डे को भी नष्ट कर देना चाहिए। उधर hawaldar bahadur कैद में भी शांत बैठने के मूड में नहीं था। <laughs> इस नंबर तीन की डिबरी टाइट कर दूंगा। हवलदार ने सलाखों के बीच से हाथ निकाला और ऐ नंबर तीन का चौंकना स्वाभाविक ही था। वो तेजी से नीचे झुका। कौन है बे? इस प्रकार पछाड़ मार पोजीशन में आ गया था वो। हवलदार ने भी उसके दोनों हाथ पकड़े और हैसा। <laughs> बेटा नंबर तीन, अब तेरी डिबरी टाइट हो चुकी है। आगे झुका होने के कारण नंबर तीन की जेब से सेल की चाबी निकालकर निकल कर गिरी। चाबी देखते ही हवलदार ने लात का इस्तेमाल किया। हैसा। नंबर तीन हवाई जहाज बन चुका था। उस धाड़। हवलदार ने चाबी उठाकर सेल खोला और बाहर निकल आए। अब उस पोटली से निपटता हूँ। भाग रहा है, पकड़ो पकड़ो। मर गए, इसने तो शोर मचा डाला। कॉरिडोर के सभी रास्तों से निकलकर यमदूत सामने आ गए। ओह, hawaldar bahadur भी उस दिन फुल फॉर्म में थे। भड़ाम। <laughs> वो जा रहा है, पकड़ो। तेज दौड़कर वो एक हॉल में घुस गए। वायल। दौड़ते दौड़ते उन्होंने एक ड्रम लुढ़का दिया। धाड़, और लपक कर दूसरे ड्रम की ओट में छुप गए। <laughs> अब आएगा मजा। अगले ही पल, हाय मरा। फिर जो भी आता उसकी धड़ाम होती रही। आई बू हाय। तभी chin chin potli भी वहां आया था। धड़ाम उई। क्या हो रहा है? सबके दांत निकाल दूंगा। बॉस, ये उस हवलदार की हरकत है, वो सेल से निकल भागा है। कोई बात नहीं, वो यहाँ से बाहर नहीं निकल सकेगा। मैंने अड्डे में टाइम बम फिट कर दिए हैं जो दस मिनट बाद फट जाएंगे। तुम लोग मेरे साथ आओ। और chin chin potli अपने साथियों के साथ पनडुब्बी में पहुंच गया।
पनडुब्बी तुरंत ही उन्हें लेकर अड्डे से बाहर निकल गई। <laughs> अड्डे के साथ साथ hawaldar bahadur के भी पड़खच्चे उड़ जाएंगे। hawaldar bahadur भी दौड़कर डॉक पर पहुंचे। उफ, वे मुझे मारने के लिए छोड़कर भाग गए हैं, अब क्या करूं? उनकी नज़र एक लाइफ जैकेट पर पड़ी। पनडुब्बी उस दरवाजे से बाहर गई है, मैं भी लाइफ जैकेट पहनकर वहीं से निकल जाऊंगा। लोहे का गेट खोलने के लिए एक पहिया लगा हुआ था। हैसा। ठीक उसी, उसी क्षण बम ब्लास्ट हुए थे। भड़ाम भड़ाम। समुद्र की सतह पर पानी एक विशाल फवारे के रूप में उछला था। ओए, एक ही होया। धमाके की वेव्स chin chin potli की पनडुब्बी तक भी पहुंची थी। ये, ये क्या हुआ ब, ये क्या हुआ था बॉस? हमारा अड्डा फटा था और उसके साथ ही hawaldar bahadur के भी बड़ाम हो गई। <laughs> मगर बड़ाम तो वास्तव में खड़क सिंह की हुई थी। धाड़, ओए। पानी के फवारे के साथ hawaldar bahadur भी उछले थे और फिर सीधे बोट में आ गिरे थे। ओए, मारा फुफ्फा आसमान से टपके हैं। <laughs> ये क्या चक्कर है हवलदार? वह हवलदार ने जल्दी से सारी बात बताई। इसका मतलब है शत्रु की पनडुब्बी अभी अधिक दूर नहीं गई होगी। खड़क सिंह का विचार ठीक था। ओ, पुलिस ऊपर भी घूम रही है और नीचे उनकी पनडुब्बी हमारा पीछा कर रही है। बॉस, स्पीड बढ़ाओ। इस क्षेत्र में पानी के भीतर चट्टानें बहुत हैं बॉस, स्पीड बढ़ाने में खतरा है। जरा नीचे झुककर मेरी बात सुनियो। नंबर तीन नीचे झुका तो ये ले, ठक। दोबारा मेरे आदेश का काटने का साहस किया तो सारे दांत उखाड़कर हाथ में दे दूंगा। अब स्पीड बढ़ा दे जल्दी से। ये, यस बॉस। उधर पुलिस पनडुब्बी में सिक्योरिटी चीफ जोश में उछल रहा था। ओए, ये वेल नहीं पनडुब्बी है। तो हमारे लिए क्या आदेश है सर? बड़ाम कर डालो उसे, तोप छोड़ दो। पहला तारपीडो निशाने पर नहीं लगा। जुम। chin chin potli बुरी तरह हड़बड़ा गया था। उन्होंने हमला कर दिया है, गति और बढ़ाओ। इसी हड़बड़ाहट में वो पैरास्कोप नीचे करना भूल गया था। फिर गति बढ़ाकर उन्होंने पुलिस पनडुब्बी को काफ़ी पीछे छोड़ दिया था। <laughs> उनकी खटारा भला हमारी सुपर स्पीड सबमरीन का क्या मुकाबला करेगी। फिर अचानक वो चौंका। ओए, मैं कुछ भूल रहा हूँ, कोई काम अधूरा रह गया है। और वो अधूरा काम सतह पर उभरा हुआ पैरास्कोप था।
और यह संयोग था कि पनडुब्बी के ठीक ऊपर hawaldar bahadur एंड पार्टी की बोट भी तैर रही थी। मैं उस chin chin potli को पकड़कर हवालात में सड़ा दूंगा। तभी सतह पर ऊपर उभरा पैरास्कोप उसकी बोट से टकराया था। क्रैश! ओए, ये क्या हुआ? गड़ब, फुफ्फा। नीचे chin chin potli भी घबरा गया था। ओह, यही तो मैं भूल गया था। पनडुब्बी ऊपर उठाओ, पैरास्कोप टूट गया है, उसकी मरम्मत की ज़रूरत है। पनडुब्बी तेजी से सतह पर उभरी और एक ही हो रिया है, मछली, वेल, बचाओ। ओए सर जी, यही तो chin chin potli की पनडुब्बी है, मज़ा आ गया। अच्छा, तभी पनडुब्बी का गोल दरवाज़ा खुला और नंबर थ्री ने बाहर झांका। ऐ hawaldar bahadur, भूत। हवलदार को देखकर उसकी सिट्टी पिट्टी गुम हो गई थी। घबराकर वो सीढ़ियों से फिसला और धड़ाम, उफ, दांत खींच लूंगा, घुर्र, ऊपर से क्यों गिरा? भूत। मैं देखता हूँ कैसा भूत है। उसने जैसे ही बाहर झांका, आओ जी chin chin potli. <laughs> पुई। और हवलदार ने तुरंत ही उसकी गर्दन नाप ली। बाहर आजा बेटा। chin chin potli के पकड़ में आते ही उसके साथियों ने भी हथियार डाल दिए थे। तेरी तो बंद गई पोपली बेटा, तेरी तो बंद गई पोटली बेटा। इस प्रकार hawaldar bahadur के नाम के साथ एक और महान कारनामा जुड़ गया था। और इसी के साथ ये कहानी यहीं समाप्त होती है। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी? अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर देना। चैनल पर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ऑल नोटिफिकेशन को सिलेक्ट ज़रूर कर देना। मिलते हैं आपसे किसी और नई शानदार वीडियो में, तब तक के लिए बाय।